ऑल राइट गाइस, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। Finally Google cloud innovator program का फोर्थ एडिशन वाला certification प्रोग्राम लॉन्च हो चुका है एंड इसमें बेसिकली आप लोगों को फ्री वाचर्स मिल रहा होता है, जिस Google Cloud की certification को यहाँ पे शेड्यूल कर रहे होते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, जिसकी कॉस्ट अप्रॉक्स आपको ten thousand to fifteen thousand rupees होती है। एंड वाचर्स के जरिए आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में एग्जाम को शेड्यूल कर रहे होते हो and Google cloud certification clear कर रहे होते हो। तो ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कैसे आप इनोवेटर प्रोग्राम ज्वाइन करके Google Cloud की free certification को क्लेम कर सकते हो एंड Associate Cloud Engineering या फिर प्रोफेशनल या फिर Cloud digital लीडर वाली certification को कैसे शेड्यूल कर रहे होगे एंड पास कैसे कर रहे होगे। तो ये कुछ वीडियो है। तो बेसिकली जो एडिशन थर्ड चल रही थी उसमें मैंने बनाया था। तो फाइनली एडिशन फोर जो हुआ स्टार्ट हो चुका है एंड इस वीडियो के अंदर सारी डिटेल में बातें करने वाले हैं। सो शुरू करते हैं वीडियो को एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना एंड कुछ भी इशू वगैरह हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। साथ में आप लोगों के लिए मैंने एक डिस्कॉर्ड सर्वर भी बना रखा है, उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, link in the description. So शुरू करते हैं। सो बेसिकली मैं आ चुका हूँ Google Cloud Innovator प्रोग्राम की वेबसाइट पे। इसकी लिंक मैं आप लोगों को Description में दे दूंगा, वहाँ से ओपन कर लेना। एंड बेसिकली यहाँ पे फोर्थ एडिशन इस प्रोग्राम के अंदर होने वाला है। बेसिकली मैं फर्स्ट एडिशन वाले Google Cloud Innovator प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन किया था एंड सक्सेसफुली मुझे एक voucher भी मिला था जो कि मैं अपनी पर्सनल ईमेल आईडी को यूज़ करके लिया था एंड फाइनली मैंने एग्जाम शेड्यूल भी कर रखा है। सो, अभी जो वो चल रहा है बेसिकली थर्ड एडिशन, अगस्त से लेकर नवंबर तक ये थर्ड एडिशन चलने वाला है, जिसमें मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया है। सो, अगर आप लोगों ने उस वीडियो को देखा होगा एंड फॉलो किया होगा प्रोसेस को तो आप लोग को वाचर्स भी मिलने वाला होगा। ओके, तो बात करते हैं फोर्थ एडिशन के बारे में। बेसिकली फोर्थ एडिशन नवंबर से स्टार्ट होने वाला है एंड थर्टी फर्स्ट जनवरी तक ये चलने वाला है। तो उससे पहले बेसिकली इस प्रोग्राम के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेस होती है। बेसिकली यहाँ पे आपको जो वो तीन से चार लेक्चर्स ज्वाइन करने होते हैं, जिसके अंदर आपको Google Cloud इनोवेटर जो होते हैं वो आपको गाइड कर रहे होते हैं कि कैसे आप certification को ईजिली क्रैक कर रहे होगे एंड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको certification क्लियर करने में हेल्प हो रहा होता है वो भी शेयर कर रहे होते हैं वो इनोवेटर्स। तो इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। तो इसकी लिंक मैं आपको Description में दूंगा, चेकआउट कर लेना है एंड वेबसाइट पे आ जाना। स्क्रॉल करके नीचे आते हैं एंड यहाँ पे अप्लाई हेयर का एक बटन दिख जाएगा। अभी उससे पहले मैं थोड़ी सी पॉइंट आपको शेयर कर देता हूँ कौन कौन इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट है बेसिकली वो ज्वाइन कर सकते हैं एंड जो भी एम्प्लॉय हैं वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, उनको भी यहाँ पे वाचर्स मिलने वाला है। तो स्टूडेंट कोशिश करेंगे कि जो उसकी ईमेल आईडी होती है कॉलेज वाली, वो वाली यहाँ पे आप फिलअप करना। एचओडी से कॉन्टैक्ट करके अपनी ईमेल आईडी ले लेना, कॉलेज की तरफ से एक ईमेल आपको मिलता है। तो वो यहाँ पे अगर रजिस्ट्रेशन टाइम फिलअप करते हो then आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कि आपको यहाँ पे वाचर्स मिल रहा होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आप तो इस प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करना होगा, then फिर यहाँ पे आप वेटिंग लिस्ट में जाओगे, अगर सिलेक्शन होगा then फिर आपको एक ग्रुप में ऐड किया जाएगा एंड वहाँ पे कुछ लेक्चर्स आएंगे, उसको ज्वाइन करना होगा। रिसोर्स मटेरियल मिल जाएगा आपको कुछ Google Cloud इनोवेटर की तरफ से कि आप आसानी से कैसे एक Google Cloud सर्टिफाइड हो सकते हो, वहाँ पे आपको गाइड कर रहे होते हैं। ओके, सो अप्लाई हेयर पे सिंपली क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे थर्ड अक्टूबर तक टाइम है, अभी आप रजिस्ट्रेशन कर लेना। अप्लाई हेयर पे सिंपली क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ डिटेल फिलअप करना होगा, तो मैं यहाँ पे अपनी डिटेल फिलअप कर लेता हूँ। ओके, एंड देन फिर अपनी सिटी सेलेक्ट कर लेना या एक्सपीरियंस यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना एंड देन फिर यहाँ पे I am a student और आर्किटेक्ट और डेटा इंजीनियर जो भी हो यहाँ पे बेसिकली सिलेक्ट कर लेना। स्टूडेंट वाले भी सेक्शन मिल जाएंगे, तो अगर आप एक स्टूडेंट हो तो यहाँ पे स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेना। देन फिर यहाँ पे और टॉन में मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ, okay, and create my dev profile पे सिंपली क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रोफाइल क्रिएट करना होगा इनोवेटर की तरफ से एंड देन फिर यहाँ पे सब्सक्राइब पे सिंपली क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि आपको ईमेल की अपडेट आती रहेगी। जैसे आप सपोज आपने सिलेक्ट सपोज आपका सिलेक्शन हो गया इनोवेटर प्रोग्राम के certification वाचर्स के लिए, तो यहाँ पे आपको ग्रुप में ऐड किया जाएगा एंड देन फिर यहाँ पे आपको लेक्चर या फिर कुछ रिसोर्सेज वगैरह Cloud की तरफ से मिल रहा होता है, जिससे कि आप आसानी से क्लियर कर पा रहे हो certification. लेक्चर की यहाँ पे एक्सेस मिल जाती है। ओके, तो बिकम अ मेंबर पे सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम का यहाँ पे सिंपली एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस वाले सेक्शन के अंदर जो एम्प्लॉय है जो ऑलरेडी किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो वो अपनी कंपनी का नेम यहाँ पे टाइप करेंगे। अदरवाइज अगर आप एक स्टूडेंट हो देन यहाँ पे अपनी ऑर्गेनाइजेशन, अपनी यूनिवर्सिटी या फिर अपने कॉलेज का नेम यहाँ पे टाइप कर सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे कॉर्पोरेट ईमेल में बेसिकली अगर आप कोई एम्प्लॉय है ऑलरेडी तो उसकी जो कंपनी की ईमेल मिलती है तो उस ईमेल को यहाँ पे सिंपली आप यूज़ करना, तो आपकी चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको certification voucher मिल ही जाए। ओके, एंड स्टूडेंट के लिए मैंने एक पॉइंट बताया है कि आप जो है वो अपनी कॉलेज की आईडी यहाँ पे चूज आउट करना, तो आपके कॉलेज के डोमेन के अकॉर्डिंग जो है वो आपको एक जीमेल आईडी मिलती है, उसको यहाँ पे यूज़ करना। अदरवाइज अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो लास्ट ऑप्शन अपनी पर्सनल ईमेल को भी यूज़ कर सकते हो। मैंने पर्सनल ईमेल को यूज़ किया था एंड उससे भी मुझे voucher मिल गया, बट ये लास्ट ऑप्शन है। प्रायोरिटी देना है कि अपनी कॉलेज की ईमेल आईडी मिल जाए या फिर कॉर्पोरेट ईमेल मिल जाए। उसके बाद फिर यहाँ पे दूसरे ऑप्शन मिल जाता है कौन सी certification के लिए आप एलिजिबल, कौन सी certification आप करना चाहते हो। ओके, तो यहाँ पे सबसे बेसिक लेवल जो Cloud की certification देखने को मिल जा रहा है वो है Cloud digital लीडर। ये अभी उतनी इसकी नीड नहीं है और मैं, और मैं सजेशन दूंगा कि Associate Cloud Engineer को सिलेक्ट करना एंड अगर आप एक ऑलरेडी प्रोफेशनल हो देन प्रोफेशनल को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे Associate Cloud Engineer को यहाँ पे चूज़ कर लेना। अगर आप इसको रिज्यूमे में ऐड करोगे तो बहुत सारे आपके चांसेस बन जाते हैं कि आपकी रिज्यूमे जल्दी सिलेक्ट हो जाती है। ओके, लैंग्वेज प्रेफरेंस में यहाँ पे अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करना, मैं यहाँ पे इंग्लिश और सिलेक्ट करता हूँ। देन फिर यहाँ पे और चेक बॉक्स को क्लिक कर देना एंड ज्वाइन वेट लिस्ट पे सिंपली क्लिक करेंगे। ज्वाइन वेट लिस्ट पे सिंपली क्लिक करने के बाद इस तरह का आपको यूआई देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे हम लोगों ने सक्सेसफुली फर्स्ट फर्स्ट स्टेप को तो सक्सेसफुली हम लोगों ने यहाँ पे फर्स्ट स्टेप को कंप्लीट कर रखा है एंड देन फिर यहाँ पे आपको इस तरह का एक यूआई देखने को मिल जाएगा। इसमें यह है कि अभी हम लोगों ने एक ज्वाइन वेट लिस्ट को क्लिक किया है एंड देन फिर हम लोग अभी देन फिर अभी हम लोग जब वेट लिस्ट वाले फेज में आ गए हैं। अब क्या होगा कि यहाँ पे कुछ दिनों के बाद अगर हम लोगों का सिलेक्शन होगा इस प्रोग्राम के अंदर, देन फिर फेज़ टू के देन फिर वेट लिस्ट का एक कंफर्मेशन मिलेगा कि हम लोगों ने तो देन फिर वेट लिस्ट के बाद एक कंफर्मेशन मिलेगा एंड उसके बाद हम लोग रिसोर्स एक्सेस मिल जाएगा एंड कुछ लेक्चर्स होंगे उसको ज्वाइन करेंगे एंड सक्सेसफुली हम लोग कुछ लैब्स होती है जिसको कंप्लीट करना होता है, उसके बाद हम लोग एक फॉर्म फिलअप करेंगे एंड फाइनली हम लोग को वाचर्स मिल रहा होगा। ओके, सो इस वीडियो के अंदर इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको सारी प्रोसेस समझ में आ गया होगा। फिर भी कुछ इशू वगैरह हो तो कमेंट करके पूछ लेना। एंड आप लोगों के लिए मैंने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव इनिशिएट किया है। बेसिकली यहाँ पे एक जीसीपी का एक प्रोजेक्ट बेस्ड जीसीपी का simple project based beginner to advance level का मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो उसको भी आप लोग देख सकते हो। प्लेलिस्ट भी बना रखा हूँ, चेकआउट कर लेना, लिंक इन द Description. मिलते हैं इस तरह की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, thank you.